इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 357 के बारे में और ये आर्टिकल बताता है कि legislative power का कैसे उपयोग किया जाएगा, कैसे उसका एक्सरसाइज किया जाएगा अगर emergency इशू किया गया है Article 356 के अंडर। Article 356 के अंडर कैसे emergency लग सकता है? अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी मतलब कि संवैधानिक तंत्र जो है वो फेल हो गया। संवैधानिक तंत्र का मतलब क्या हो सकता है? जैसे कि इलेक्शन वगैरह नहीं हो, हो पा रहा हो, या फिर जो कानून है उसका कोई नहीं सुन रहा हो, या फिर ऐसा विद्रोह हो गया जिसके कारण कानून का नहीं चल रहा हो, तो इन सब सिचुएशन में Article 356 के अंतर्गत emergency का घोषणा किया जा सकता है। ठीक है, अब जब emergency का घोषणा किया जाएगा तो कॉमन सेंस से भी ये आप बता सकते हो कि legislativeassembly या legislativecouncil मतलब कि लेजिस्लेचर, जो स्टेट का लेजिस्लेचर है वो नॉर्मली काम नहीं कर रहा होगा, या फिर अगर काम कर भी रहा होगा तो उसका कोई मतलब नहीं होगा क्योंकि Parliament अब यहाँ से स्टेट को चलाएगी। ठीक है, तो जब भी Article 356 के अंतर्गत ये emergency लग गया तो Parliament के पास ये अथॉरिटी है, Parliament के पास ये अधिकार होगा कि वो आ, President को ये पावर दे सके, President को ये बता सके कि आप जो स्टेट का लेजिस्लेचर है, मतलब जो स्टेट का विधायिका है, उसके संबंधित जो भी कानून है वो आप बना सकते हो। और President के पास ये भी पावर रहेगा कि वो अगर चाहे, मतलब President अगर चाहे तो किसी भी अथॉरिटी को या किसी भी व्यक्ति को कोई भी कंडीशन अगर लगाना चाहे तो कंडीशन लगा करके वो उनको ये पावर दे सके कि आप जो है मेरे बदले काम करो। फॉर एग्जांपल President ये कह सकते हैं कि हाँ गवर्नर साहब जो है जिस भी स्टेट में वो लगा हुआ है वो गवर्नर मेरे बदले यहाँ पर काम करेगा। ठीक है, या फिर कोई एक ऐसा अथॉरिटी या कोई बड़ा ऑफिसर वगैरह जिसको President को पूरा भरोसा हो और वो उसमें कंडीशन वगैरह लगा के ये बता सके कि मेरे बदले में ये आदमी निर्णय ले सकता है, लेकिन मेरा वहाँ पर जो है वो काम होगा। ठीक है, दूसरा, जिस भी व्यक्ति पर, यहाँ पर या तो President पर या फिर Parliament पर, मतलब कि Parliament के पास ये अधिकार है कि या तो President पर या फिर President जिस भी अथॉरिटी को, जिस भी व्यक्ति को या जिस भी बड़ा इंस्टीट्यूशन को ये बता दिया गया है पावर कि वो कानून बना सके। सब क्लॉज ए में जो अभी हम लोग बात किए कि President के पास ये अधिकार है कि वो किसी को भी बता सकते हैं, किसी भी अथॉरिटी को ये बता सकते हैं कि आप मेरे बदले वहाँ पर कानून वगैरह बनाइए और उसको एक्सरसाइज करिए, तो वो व्यक्ति जो है उसके पास ये पावर रहेगा कि वो कानून बना सकता है जिसमें कि ड्यूटीज़ का लेन देन, मतलब कि आ, कर का लेन देन वगैरह, पैसा वगैरह का लेन देन हो सकता है। किसके ऊपर? यूनियन मतलब कि केंद्र सरकार या फिर केंद्र सरकार के ऑफिसर्स या फिर केंद्र सरकार का कोई भी इंस्टीट्यूशन है, कोई भी अथॉरिटी है, उसके ऊपर ड्यूटीज़ लगाया जा सकता है, मतलब कि कर लगाया जा सकता है।
और Parliament President को ये भी अथॉरिटी देती है, ये भी आ, हक देती है कि President जब चाहे तब, अगर हाउस ऑफ पीपल मतलब कि अगर लोकसभा सेशन में नहीं है, लोकसभा सत्र में नहीं है, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट जो राज्य का कंसोलिडेटेड फंड था, संरक्षित जो संधि बोल सकते हैं, पता नहीं क्या इसको हिंदी में बोलते हैं, तो consolidated fund of the state जो था, जिससे कि पैसा वगैरह रखा जाता है, वहाँ से वो पैसा निकाल सकते हैं, ठीक है। और Parliament जब बैठेगी, मतलब जब लोकसभा सत्र में आएगी फिर से, तब उसके बाद उसको सैंक्शन वगैरह किया जाएगा कि हाँ ये निकालना उचित था या नहीं था, मतलब बकेती बाद में होगा, पहले वहाँ पर काम चल रहा है तो भाई साहब खर्चा पहले दो, ठीक है। तो ये कहानी है। अब emergency लग गया था, काफ़ी सारा कानून वगैरह बन गया, President के द्वारा बना या फिर President जिसको बोले थे उसके द्वारा बना या Parliament के द्वारा बना। तो जो कानून वगैरह बन गया था Article 356 के लिए, वो कानून तब तक रहेगा जब तक कि उसको ख़त्म ना किया जाए या फिर जब तक कि आ, उसको चेंज ना कर दिया जाए। मतलब कि जो कानून बनाया गया था वो आपका emergency ख़त्म होने के बाद भी लागू रहेगा अगर उसको बदली नहीं किया गया या उसको ख़त्म नहीं किया गया है तो, ठीक है। तो Article 370 357 यही था। And I think I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी सिंप्लीफाई करके बताने का कोशिश था ये। सो, ये था Article 357। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, and do whatever you want to do man, and thank you very much.